नमस्कार, कक्षा 10 एक्सरसाइज 3.6 प्रश्न नंबर 2 का दूसरा भाग। दो महिलाएं एवं 5 पुरुष एक कसीदे के काम को साथ साथ 4 दिन में पूरा कर सकते हैं, जबकि 3 महिलाएं 6 पुरुष इनको 3 दिन में पूरा कर सकते हैं। ज्ञात कीजिए कि इसी कार्य को करने में एक अकेली महिला कितना समय लेगी, पुनः इसी कार्य को करने में एक पुरुष कितना समय लेगा। तो सबसे पहले हम मानते हैं, मान लो महिला द्वारा लिए गए दिन बराबर x और पुरुष द्वारा लिए गए दिन बराबर y। इसका मतलब एक दिन में महिला द्वारा किया गया काम, एक काम को महिला x दिनों में करती है, एक दिन में कितना काम करेगी, 1/x। इसी प्रकार से पुरुष द्वारा किया गया काम एक दिन में पुरुष द्वारा किया गया काम ये हो जाएगा 1/y। यानी पुरुष y दिनों में एक काम करता है, देखो y दिनों में एक काम करता है, एक दिन में कितना काम करेगा, 1/y। ऐसे ही महिला x दिनों में एक काम करती है, एक दिन में कितना काम करेगी, 1/x। ठीक है बच्चों, तो ये हमने निकाला है। अब प्रश्न के हिसाब से ध्यान से देखिएगा बच्चों, प्रश्न के हिसाब से दो महिलाएं एवं 5 पुरुष, एक दिन में महिला ने किया 1/x काम, दो महिलाएं कितना करेंगी, 2/x काम। एक दिन में एक पुरुष ने किया 1/y और हमने कितने लिया है 5, 5 पुरुष कितना करेंगे, 5/y। इन दोनों का काम, ये एक दिन का काम हो गया दो महिलाओं और 5 पुरुषों का, और ये 4 दिन काम करेंगे तो इसको 4 से गुना कर दो। दोबारा देखना इसको जरा, एक दिन में महिला कितना काम करेगी? 1/x। दो महिलाएं कितना करेंगी? 2/x। एक दिन में पुरुष करेगा 1/y, 5 पुरुष करेंगे 5/y। ऐसे ही ये दो महिलाएं और 5 पुरुष मिलकर 4 दिन खत्म काम करेंगे तो एक काम पूरा होगा। ठीक है, दूसरी तरफ देखते हैं, 3 महिलाएं और 6 पुरुष, एक महिला 1/x काम करती है एक दिन में, 3 महिलाएं करेंगी 3/x। 6 पुरुष, एक पुरुष करता है 1/y, 6 पुरुष करेंगे 6/y। ये मिलकर काम करेंगे कितने दिन? 3 महिलाएं और 6 पुरुष इनको 3 दिन में पूरा करते हैं, तो ये 3 दिन काम करेंगे तो एक काम पूरा होगा। अब ये हमारे पास दो समीकरणें हैं, हम इनकी समीकरणें बनाएंगे और उसके बाद फिर इनको आगे हल करेंगे। आइए देखते हैं। X और y का लघुत्तम हो जाएगा xy, xy को x से भाग किया y, 4 गुना 2 8, 8y plus xy को y से भाग किया, y से y cut गया, बाकी बचा x, 4 गुना 5 होता है 20, 20 गुना x हो जाएगा 20x बराबर 1। इसे हम थोड़ा सा आसान तरीके से भी कर सकते हैं। मैं इसे एक लाइन को काट रहा हूँ, देखो ध्यान से। यह है 2/x plus 5/y, 4 इधर इस ब्रैकेट के साथ गुना हो रहा है, जब ये उधर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा? भाग। ऐसे ही यहाँ है 3/x plus 6/y, 3 इधर इस पूरी ब्रैकेट के साथ गुना हो रहा है, उधर जाएगा तो भाग हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, ऐसे सवाल हम कर चुके हैं जहां हमने 1/x को a माना था, तो मान लो 1/x बराबर a, 1/y बराबर b। अब ध्यान से देखना, यह है 2, 1/x की जगह a plus 5, 1/y की जगह b बराबर 1/4, इसको ऐसे ही रख दो। यहाँ देखिए 3, 1/x की जगह a plus 6, 1/y की जगह b बराबर 1/3। ये दो इक्वेशनें हमारे पास आ गई हैं।
इन दोनों इक्वेशनों में से हम प्रतिस्थापन विधि का प्रयोग करते हैं। 2a बराबर होगा 1/4, 5b यहाँ प्लस हो रहा है उधर आके हो जाएगा माइनस बी, ठीक है। तो a किसके बराबर आ जाएगा 1/4 माइनस 5b बटा 2 के बराबर आ जाएगा। ठीक है बच्चों, इस a की वैल्यू को हम आगे हल कर लेंगे तो ये आ जाएगा 1 माइनस 20b बटा 4 दूनी 8। ये a की वैल्यू आ गई। ये a की वैल्यू हम डाल देंगे इक्वेशन नंबर 2 में। इसे हम इक्वेशन 1 और इसे हम इक्वेशन 2 मान सकते हैं। तो हमारी इक्वेशन 2 क्या बनेगी? इक्वेशन 2 में 3 इंटू ए की जगह लिख दो 1 माइनस 20b बटा 8 प्लस 6b बराबर 1/3। आइए इसे हल करते हैं। 8 और इसके नीचे कुछ नहीं है तो 1, 8 और 1 का लघुत्तम होता है 8। 8 को 8 से भाग किया 1, 1 को ऊपर गुना किया तो ये रकम ऐसे ही आएगी, 3 एकम 3 माइनस 3 गुना 20 60b plus 8 को 1 से भाग किया 8, 8 को ऊपर 6 से गुना कर दिया 8 छिके 48b बराबर 1/3। आगे हल करते हैं। यह है 3 माइनस प्लस माइनस 60 में से 48 निकाला 12b sign बड़ी रकम का माइनस बटा 8 बराबर 1/3। इन्हें कर दो क्रॉस मल्टीप्लाई, 3 जब 3 से गुना होगा तो 9 माइनस 3 गुना 12 36b बराबर 8। यहाँ से माइनस 36b बराबर होगा 8, 9 यहाँ पे प्लस का है उधर जाके हो जाएगा माइनस, माइनस 36b बराबर प्लस माइनस माइनस 9 में से 8 निकाला 1, साइन बड़ी रकम का माइनस, तो b आ गया माइनस 1 बटा माइनस 36 और यहाँ पर माइनस से माइनस कट जाएगा तो b की जो वैल्यू हमारे पास आएगी वो आएगी 1/36। इस b की वैल्यू को हम डालेंगे इक्वेशन नंबर 3 में, जो कि है ये।
Put value of b in equation 3। तो हमारे पास आ गया a बराबर 1 माइनस 20 इंटू बी, बी है 1/36 बटा 8। इसे हम हल करते हैं। देखो ये 4 के पहाड़े में कट जाएगा, 4 5 20 और 4 9 36। तो हमारे पास बन गया, नीचे है 8, ऊपर इसके नीचे कुछ नहीं है तो 1, 1 और 9 का लघुत्तम आएगा 9, और ये बन जाएगा 9 माइनस 5। तो ये हमारे पास बन जाएगा 4/9 बटा 8। इसका अर्थ ये हो जाएगा कि ये बन गया 4/9 गुना 1/8, 4 से 8 कट गया 2। तो यहाँ से ए की जो वैल्यू हमारे पास आएगी वो आएगी, देखिए 1 गुना 1 1 बटा 9 गुना 2 18, 1/18। अभी हमें ए और बी प्राप्त हुआ है, हमें अभी निकालना है एक्स और वाई। ठीक है बच्चों, तो x किसके बराबर है, 1/x ए के बराबर है। x किसके बराबर होगा, 1/a के बराबर, यानी कि 1/1/18, तो ये आ जाएगा 18। ठीक है, इसका मतलब x की वैल्यू आ गई है हमारे पास 18। इसी प्रकार से अगर हम y देखें तो 1/y बराबर है b, 1/y बराबर है b, यानी कि 1/y बराबर है b के, b कितना है 1/36। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो y किसके बराबर आ जाएगा, y बराबर 36 गुना 1 36। तो ये हमारे पास x की वैल्यू आ गई और ये हमारे पास y की वैल्यू आ गई। लेकिन हमारा क्वेश्चन x और y नहीं है, हमारा क्वेश्चन है इसी कार्य को करने में महिला कितना समय लगे और पुरुष कितना समय लगे। तो महिला द्वारा लिया गए दिन x, महिला द्वारा लिए गए दिन बराबर x, और x किसके बराबर है 18 के। इसी प्रकार से इसको लिख लो एक महिला, और ऐसे ही एक पुरुष द्वारा लिए गए दिन एक पुरुष द्वारा लिए गए दिन बराबर y, और y किसके बराबर आया है? 36 के। इसका मतलब इस एक काम को यदि एक महिला अकेली करेगी तो वह 18 दिनों में पूरा कर लेगी, और यदि एक पुरुष अकेला करेगा तो वह 36 दिनों में से पूरा कर लेगा। ये क्वेश्चन थोड़ा सा बच्चों लंबा है, लेकिन यदि आप इसको तरीके से समझेंगे, स्टेप बाय स्टेप समझेंगे तो ये क्वेश्चन अवश्य हल हो जाएगा। तो देखिए हम भी कितनी मेहनत से इतने लंबे लंबे वीडियोस आपके लिए बना रहे हैं। यदि आपको ये हमारी मेहनत अच्छी लगी हो, समझ आई हो, जहाँ से ना समझ आया हो बच्चों वीडियो को पीछे ले जाकर दोबारा देखिए। यदि आपको ये अच्छा लगा हो तो कृपया हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर करना। आपके लाइक से ही हमें और ज़्यादा मेहनत करने की प्रेरणा मिलती है। धन्यवाद बच्चों।